जीवन के अनमोल विचार लड़की के जीवन का सबसे मुश्किल पड़ाव होता है अपने पिता के घर में महमान बनना और पती के घर में अपमान पाना आपका वहवार भी किसी आईने से कम नहीं इसमें आपका अहंकार और संसकार दोनों ही दिख जाते हैं आप जिस नजर से इस दुनिया को देखेंगे आपको दुनिया वैसी ही दिखाई देगी किसी को गलत समझने से पहले एक बार उसकी हालात जानने की कोशिस जरूर करें क्योंकि गलत फैमी से अच्छे अच्छे रिस्ते तूट जाते हैं जीवन वासूरी की तरह है जिसमें बाधा रूपी कितने भी छेद क्यों न हो लेकिन जिसे बजाना आ गया उसे जीना आ गया जिन्दगी की चार चार धाम यात्रा मा की गोध बहन की राखी बेटी की हसी और पत्नी का प्रेम नमबर सेभान औरत को उपर वाले ने यह ताकत दी है कि वह जरूरत पढ़ने पर बाप का बेटा और उलाद का बाप बन जाती है नमबर एट यह दो-दो मुह रखने वाले पता नहीं उपर वालों को क्या मुह दिखाएंगे नमबर नाइन इनसान की सोच ही उसे बादसा बना देती है जरूरी नहीं कि उसके पास डिगरी हो नमबर टैन अगर तुम्हारे ख्वाब बहुत बड़े हैं तो फिर संघर्स छोटा कैसे हो सकता है नमबर अलेवन अकेले बैठो तुम्हारे सब सवाल के जबाब मिल जाएंगे नमबर ट्वेल्ब किसी का असली रंग तभी सामने आता है जब हम उसके मतलब के नहीं रहते नमबर ठाटीन अपनी वाइफ की हमेशा रिस्पेक्ट करना दोस्तों क्योंकि वह मौत से लड़कर तुम्हें बाप बनने की खुसी देती है नमबर फोटीन लिवास कितना भी कीमती क्यों ना हो लेकिन घटिया किरदार को कभी छुपा नहीं सकता नमबर फिप्टीन कमाना तो पड़ेगा क्योंकि महंगाई का जमाना है और इसते अब सिर्फ मुनाफा देखते हैं नमबर फिश्टीन धूल की तरह उर्ती है अपवाएं सत्य जानने के लिए सबर करना पड़ता है नमबर सेभंटीन किसी को वही देना की जब वापस आये तो हसकर ले सको फिर चाहे बात हो या वहवार क्योंकि दुनिया गोल है और नियती तै है नमबर एटीन करवा सत्य एक बहु का घर तोड़ कर जाना अलग होना सबको दिखता है पर घर में रहते हुए उसका रोना तडपना तूट जाना यह किसी को नहीं दिखता नमबर नाइंटीन जिन्दगी मिली है तो कुछ कर के दिखाओ अगर वक्त खराब है तो उसे बदलकर दिखाओ नमबर जब भी जिन्दगी में संकट आता है तो सहन सकती पैदा कीजिए जो सहता है वह रहता है 21. रास्ते कभी खतम नहीं होते, लोग चलना ही बंद कर देते हैं 22. बीते कल का अफसोस और आने वाले कल की चिंता, दो ऐसे चोर हैं जो हमारे आज की खुबसूरती को चुरा लेते हैं 23. समय बहा कर ले जाता है नाम और निसान, कोई हम में रह जाता है तो कोई अहम में 24. बीते कल का अफसोस और आने वाले कल की चिंता, दो ऐसे चोर हैं जो हमारे आज की खुबसूरती को चुरा लेते हैं 25. अपनी जीवन को पदलने के लिए आपको केवल एक व्यक्ति की आवशकता होती है वह हैं आप खुद 26. अगर आगे बढ़ना है तो समय और लोगों का इंतिजार करने के वजाए खुद आगे बढ़ते जाओ 27. हाँ मैं अकेला हूँ मैं सब कुछ कर नहीं सकता पर यह किसने कह दिया मैं कुछ भी नहीं कर सकता 28. सिखवे तो सभी को हैं जिन्दगी से साहब और जो मौज से जीना जानते हैं वह सिकायत नहीं करते 29. आपके रिष्टेदार, दोस्त और आपके चाहने वाले यह तो चाहेंगे कि आफ सफल हो लेकिन उनसे अधिक नहीं 30. जो व्यक्ती बिना परेशानी और संघर्स के मंजिल पा लेता है उसकी जिन्दगी अनुभव हीन रह जाती है 31. बीते हुए कल से सीखें आज के लिए जिये और आने वाले कल के लिए उम्मीद रखें 32. विस्तर से इतना भी प्यार मत करना की मंजिल ख्वाब बनकर रह जाए याद रखना आज तकलीफ बड़ी है तो कल काम्याबी भी बड़ी होगी